स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे Mechanism of Photoperiodism के Photoperiodism जो है उसका मैकेनिज्म क्या है, ये किस तरीके से होता है। सबसे पहले हम देख लेते हैं कि Photoperiodism जो है ये है क्या। Photoperiodism जो है ये दो वर्ड से मिलकर बना हुआ है। फोटो जो है, फोटो मीन्स लाइट, और पीरियोडिज्म जो है ये वर्ड पीरियड से निकला है कि कितने ड्यूरेशन के लिए लाइट जो है वो पड़ती है। अब Photoperiodism में होता क्या है कि जो ड्यूरेशन ऑफ लाइट है कि सन लाइट जो है वो कितने टाइम के लिए पड़ रही है, कितने ड्यूरेशन के लिए पड़ रही है, ये लिविंग ऑर्गेनिज्म की जो एक्टिविटीज़ हैं उसको इन्फ्लुएंस करता है, यानी कि उस पर असरअंदाज होता है। अब सूरज की रोशनी यानी कि लाइट जो है, डे लाइट जो है वो कितनी ज़्यादा लिविंग ऑर्गेनिज्म को अफेक्ट करती है और कौन से लिविंग ऑर्गेनिज्म को सबसे ज़्यादा इन्फ्लुएंस करती है, तो ये समझने के लिए हम अपने सामने यहाँ पे इस डायग्राम की तरफ देख लेते हैं। इस डायग्राम में जो है ये फ्लावरिंग दिखाई गई है और ये फ्लावरिंग जो है ये प्लांट्स पे हो रही है, यानी कि पौधों में जो है ये फ्लावरिंग का फिनोमेना हो रहा है। इसी तरीके से जो लाइट पड़ती है लिविंग ऑर्गेनिज्म पे, उसमें लिविंग ऑर्गेनिज्म में जो प्लांट्स हैं उन पे सबसे ज़्यादा जो ड्यूरेशन ऑफ लाइट है ये इन्फ्लुएंस करता है, यानी कि उस पर असरअंदाज होता है। और प्लांट्स में किस चीज़ पे असर डालता है, वो पौधों के अंदर जो उनकी पौधों पे जो फ्लावरिंग होती है उस पे ये अफेक्ट करता है। और ये जो फिनोमेना था कि किस तरह से ये फ्लावरिंग को इन्फ्लुएंस करता है, ये एक रशियन साइंटिस्ट ने बताया था। और रशियन साइंटिस्ट ने क्या बताया था, रशियन साइंटिस्ट ने इसका मैकेनिज्म बताया था कि जब पौधे बड़े हो रहे होते हैं, प्लांट्स जब ग्रो कर रहे होते हैं और उनके अंदर ग्रोथ हो रही होती है, नशोनुमा हो रही होती है, तो उसके अंदर क्या ऐसी चीज़ होती है जिसकी वजह से उनके अंदर फ्लावरिंग शुरू हो जाती है। और ये जो फ्लावरिंग शुरू होती है ये क्या किस वजह से होती है, क्योंकि उनके अंदर Photoperiodism का फिनोमेना हो रहा है। अब ये होता किस तरह से है कि असल में होता इस तरह है कि एक स्टिमुलस होता है जो कि कहाँ पे मौजूद होता है, जो कि लीव्स में मौजूद होता है, और ये इन लीव्स से ये स्टिमुलस जो है ये जाता है बाकी पार्ट्स की तरफ, और जब वो बाकी पार्ट्स की तरफ जाता है तो क्या हो जाता है, बाकी पार्ट में फ्लावरिंग स्टार्ट हो जाती है। अब जब साइंटिस्ट ने स्टडी किया था कि ये स्टिमुलस है क्या, तो तब इन्हें पता चला कि बेसिकली क्या होता है, एक केमिकल प्रोड्यूस होता है, और ये केमिकल प्रोड्यूस कहाँ होता है, ये लीव्स में प्रोड्यूस होता है, यानी कि जो पत्ते लगते हैं पौधे के ऊपर उनमें एक केमिकल प्रोड्यूस होता है, और वो जो केमिकल होता है वो स्टिमुलस के तौर पे एक्ट करता है, और ये स्टिमुलस जो है एक्टिवेट कर देता है, स्टिमुलेट कर देता है उस ग्रोथ को कि अब फ्लावरिंग शुरू होनी चाहिए। अब ये जो केमिकल था इसका नाम क्या दिया गया, इसको कहा गया कि ये फ्लोरोजन है, यानी कि उस केमिकल का नेम दे दिया साइंटिस्ट ने और वो फ्लोरोजन है। अब ये जो फ्लोरोजन है इसको अगर हम देखें कि ये इसका मीनिंग क्या है, तो फ्लोरोजन जो है, फ्लोरोजन का मतलब है फ्लावर मार्कर, यानी कि ये मार्किंग स्टार्ट कर देता है कि अब फ्लावर बनना शुरू हो जाना चाहिए। अगर हम बात करें कि Photoperiodism जब होता है, यानी कि जब पौधों के ऊपर लाइट पड़ती है और ये केमिकल प्रोड्यूस होता है, तो असल में होता क्या है कि जब सूरज की रोशनी पड़ती है, सनलाइट पड़ती है, तो क्या होता है कि एक पौधों के अंदर जब वो स्टिमुलस होता है तो उसके अंदर एक रिस्पॉन्स जो है वो पौधे शो करते हैं, यानी कि एक रिएक्शन देते हैं, अपना एक रिस्पॉन्स देते हैं। और वो रिस्पॉन्स के लिए क्या चीज़ मौजूद होती है उन पौधों में? फोटो रिसेप्टर्स मौजूद होते हैं। फोटो जो है, फोटो मीन्स लाइट, और रिसेप्टर जो है ये उस सनलाइट को रिसीव करते हैं, प्रिसीव करते हैं, अपने अंदर लेके जाते हैं। और ये जो फोटो रिसेप्टर्स होते हैं इनको क्या कहा जाता है, ये किस सूरत में होते हैं? ये पौधों के अंदर होते हैं phytochrome की सूरत में। अब ये जो phytochrome है इसका मतलब है कि पौधों के अंदर जब सूरज की रोशनी पड़ी है यहाँ पे तो इनके अंदर फ्लावर प्रोड्यूस हुई हैं। क्यों? क्योंकि इनके अंदर एक केमिकल है जो कि फ्लोरोजन है, और फ्लोरोजन जो है ये इसलिए बनने लगा है क्योंकि बेसिकली जब सन की लाइट पड़ती है तो यहाँ पे फोटो रिसेप्टर्स होते हैं जो उस सूरज की रोशनी को एब्जॉर्ब करते हैं, और वो फोटो रिसेप्टर्स कौन है? वो हैं phytochrome. इसका मतलब है कि अगर फोटो रिसेप्टर्स ना हो, ये phytochrome ना हो, तो फिर क्या होगा, फिर फ्लावरिंग जो है वो इंड्यूस नहीं होगी। इसका मतलब है कि दो चीज़ें जो हैं वो इंपॉर्टेंट हैं, फ्लोरोजन भी इंपॉर्टेंट है जो केमिकल प्रोड्यूस कर रहा है, और ये जो फोटो रिसेप्टर हैं ये दोनों इंपॉर्टेंट हैं, और ये दोनों जो हैं ये फ्लावरिंग में पार्टिसिपेट कर रहे होते हैं, हिस्सा ले रहे होते हैं। अब अगर हम बात कर लें कि ये जो phytochrome है ये है क्या, किस तरीके से काम करता है, तो phytochrome जो है ये सबसे पहले प्लांट्स में जब आइसोलेट किया गया था तो देखा था कि इसकी बहुत छोटी सी अमाउंट जो है, बहुत छोटी सी मिकदार जो है ये मौजूद होती है पौधे के अंदर जिनके ऊपर फ्लावर प्रोड्यूस होते हैं। और ये phytochrome क्या है, ये phytochrome जो है ये बेसिकली प्रोटीन है। प्रोटीन जो है अगर हम उसकी बात करें तो प्रोटीन ऐसे बायोलॉजिकल मॉलिक्यूल होते हैं जिनके अंदर क्या चीज़ मौजूद होती है, जिनके अंदर कार्बन भी होती है, नाइट्रोजन भी होती है, ऑक्सीजन भी होती है और हाइड्रोजन भी होती है। और इस प्रोटीन वाले पार्ट के साथ एक नॉन प्रोटीन पार्ट मौजूद होता है, और ये दोनों चीज़ें प्रोटीन पार्ट और नॉन प्रोटीन पार्ट मिलके क्या बना रहा होता है, phytochrome बना रहा होता है, जो कि लाइट को प्रिसीव करता है, अपने अंदर उसको रिसीव कर रहा होता है। और अगर हम इसकी बात करें कि ये क्या करता है तो ये कलर देता है और ये pigment होता है, और किस कलर का pigment होता है, ये ब्लू ग्रीन कलर का pigment होता है, यानी कि ब्लूइश शेड भी आता है उसमें और ग्रीनिश शेड भी आता है। अब phytochrome की अगर हम बात करें तो यहाँ पे जो है ये हमें पी जो है ये पी से phytochrome बनता है, और ये जो phytochrome है ये दो फॉर्म्स में एग्जिस्ट करता है। अब ये जो दो फॉर्म्स हैं इनकी अगर हम बात करें कि ये दो फॉर्म्स कौन-कौन सी हैं, तो यहाँ पे भी आपको इस डायग्राम में भी नज़र आ रहा होगा कि एक पे लिखा हुआ है PR और दूसरे पे लिखा हुआ है PFR। अब ये जो आर है, ये आर जो है ये रेड के लिए है और FR जो है ये फार रेड के लिए है। अब रेड और फार रेड क्या हैं? ये लाइट्स हैं। अब ये लाइट्स जो हैं ये मौजूद होती हैं। अब कुछ जो phytochrome है वो क्या चीज़ एब्जॉर्ब करते हैं, जब उनके ऊपर सूरज की रोशनी पड़ती है तो वो उनके वो रेड लाइट को ज़्यादा एब्जॉर्ब करते हैं। रेड लाइट जो है उसकी अगर हम वेवलेंथ की बात करें तो उसकी वेवलेंथ डिफरेंट है। वेवलेंथ इसलिए हम कहेंगे, वेवलेंथ अगर हम समझना चाहें तो इस तरह से वेव्स की सूरत में ये आती है और इसकी कितनी ये वेवलेंथ होती है ये हर एक लाइट की डिफरेंट होती है। अब रेड लाइट की वेवलेंथ जो है वो 660 नैनोमीटर है और ये क्या है, ये जो phytochrome PR है ये रेड लाइट को एब्जॉर्ब करता है। इसी तरीके से जो इसकी दूसरी फॉर्म है जिसे PFR कहा जाता है, ये भी सनलाइट को एब्जॉर्ब करता है, लेकिन सनलाइट में से जो उसका फार रेड वाला पोर्शन है, फार रेड लाइट जो है जो कि 730 नैनोमीटर की है, उसको ये ज़्यादा एब्जॉर्ब करता है। इसका मतलब है कि कुछ phytochrome का पोर्शन जो है वो एक लाइट, एक टाइप की लाइट को ज़्यादा एब्जॉर्ब करता है और जो दूसरा है वो एक डिफरेंट टाइप की फार रेड वाली लाइट को एब्जॉर्ब करता है और इन दोनों की जो वेवलेंथ है वो फ़र्क हैं। अब अगर हम सनलाइट की बात करें तो सनलाइट में जो है ये दोनों चीज़ें मौजूद होती हैं, रेड लाइट भी मौजूद होती है और फार रेड भी मौजूद होती है। तो इसलिए हम कह सकते हैं कि जो सनलाइट है वो मिक्सचर है, यानी कि उसमें दोनों चीज़ें मौजूद हैं, PR भी और PFR भी, यानी कि phytochrome रेड भी और phytochrome फार रेड भी मौजूद होता है। लेकिन इनमें से स्टेबल कौन सा ज़्यादा है अगर हम ये देखना चाहें तो जो इनमें से PR है वो ज़्यादा स्टेबल होता है और जो इसमें से PFR है वो लेस स्टेबल है। अब लेस स्टेबल का क्या मतलब है, जब दिन के टाइम सनलाइट जो है, सूरज की रोशनी जो है वो ज़्यादा होती है तो उस टाइम क्या होता है कि उस टाइम रेड लाइट जो है वो ज़्यादा होती है और रेड लाइट ज़्यादा होने का मतलब है कि उस टाइम में जो है वो PR जो है वो ज़्यादा होगा। लेकिन लेकिन उसी वक्त अगर हम कंपैरिजन करना चाहें कि PFR कितना होगा तो उस टाइम PFR जो होता है वो लेस होता है, यानी कि फार रेड लाइट जो है वो कम होती है सनलाइट में दिन के वक्त और जो रेड लाइट है वो ज़्यादा होती है। अब ये जो रेड लाइट ज़्यादा होती है अगर हम इसकी बात करें तो ये तो दिन का प्रोसेस है, लेकिन अगर हम रात की बात करें, नाइट टाइम की बात करें तो रात को ये बिल्कुल रिवर्स हो जाता है। रात को किस तरह से रिवर्स होता है कि रात में इनके अंदर चेंज हो जाता है, यानी कि यहाँ पे अगर आप सूरज की रोशनी देखें तो ये जो है आप देख सकते हैं कि PR रेड लाइट ज़्यादा थी यहाँ पे और ये आर की फॉर्म में मौजूद है, लेकिन जैसे जैसे सनलाइट पड़ती है तो आर जो है ये फार रेड में कन्वर्ट हो जाता है। अब ये जो फार रेड है ये लेस स्टेबल है, यानी कि इतना ज़्यादा स्टेबल नहीं होता, इसलिए ये कन्वर्ट हो जाता है। लेकिन कन्वर्ट कब होता है? जब सूरज की रोशनी नहीं होती। अब सूरज की रोशनी कब नहीं होती? जब सनलाइट नहीं होती, यानी कि जब रात का टाइम होता है, जब नाइट टाइम होता है, तो उस टाइम क्या होता है कि PFR जो है वो आर में कन्वर्ट हो जाता है। अब अगर हम इसको लिखना चाहें कि दिन में किस तरह से है और रात में किस तरह से है, तो डे में आप इस तरह से इसको लिखेंगे कि डे के टाइम में पी आर जो है वो पी एफ आर में कन्वर्ट हो जाता है, और अगर आप लिखना चाहें कि नाइट में किस तरह से होता है तो नाइट में जो ये पी एफ आर है वो आर में कन्वर्ट होना शुरू हो जाता है। अब अगर हम देखें कि ये जो प्लांट्स हैं इनमें जब फ्लावरिंग हो रही होती है तो किस तरह से ये पी आर और पी एफ आर जो है उनके रेशो किस तरह से मुख्तलिफ होती है, किस तरह से अफेक्ट करती है, तो ये हमने देखा था कि जो प्लांट्स हैं उनकी हमने दो कैटेगरीज मेन बनाई थी। एक जो कैटेगरी थी वो थे long day plants. Long day plants जो थे ये वो प्लांट्स थे जो कि जब दिन का जो सूरज लगने का या रोशनी जब पड़ रही होती है दिन में, तो अगर उन बारह घंटे से ज़्यादा लाइट पड़े और ज़्यादा लाइट पड़ने पे वो फ्लावरिंग प्रोड्यूस करें तो उन्हें हम लॉन्ग डे प्लांट्स कहते हैं, जिन्हें एल डी पीज़ भी कहा जाता है। अब लॉन्ग डे में क्या होगा, दिन की रोशनी जो है वो ज़्यादा होती है और सनलाइट में हमें पता था कि दो चीज़ें मौजूद हैं, पी आर मौजूद है एक और दूसरा जो है वो है पी एफ आर। अब दिन की रोशनी पे क्या होगा कि पी आर तो मौजूद है लेकिन वो साथ साथ कन्वर्ट हो जाती है, पी आर दिन में किस चीज़ में कन्वर्ट हो जाती है, वो कन्वर्ट हो जाती है पी एफ आर में। अब ये जो पी एफ आर है जब रात का वक्त आता है तो ये पी एफ आर कन्वर्ट हो जाती है आर में। इसका मतलब है दिन में जो है वो पी आर बना और पी आर से पी एफ आर बन गया, और यही पी एफ आर रात को क्योंकि ये लेस स्टेबल है तो ये पी आर में कन्वर्ट हो गया। लेकिन क्योंकि दिन का ड्यूरेशन जो है वो ज़्यादा है, अगर हम एक्सपेरिमेंटली देखना चाहें तो क्योंकि ये बारह घंटे से ज़्यादा होते हैं तो फोर्टीन आवर्स हम लिख लेते हैं कि ये फोर्टीन आवर्स जो है दिन की रोशनी पड़ी है। अब ट्वेंटी फोर आवर में से अब अगर आप फोर्टीन निकाल दें तो ये टेन बच जाते हैं, यानी कि नाइट टाइम कितना है, नाइट टाइम जो है वो टेन आवर्स का सिर्फ नाइट जो है वो इसके अंदर जो रात होती है वो सिर्फ दस घंटे की है, तो सारा पी एफ आर जो है वो आर में कन्वर्ट नहीं हुआ। अब सारा जब पी एफ आर कन्वर्ट नहीं हुआ तो इसका मतलब है कि थोड़ा सा पी एफ आर जो है वो मौजूद है, यानी कि प्रेजेंट है पी एफ आर, और ये जो पी एफ आर मौजूद होता है तो ये क्या करता है, ये फ्लावरिंग इंड्यूस करता है लॉन्ग डे प्लांट के अंदर, यानी कि पी एफ आर की मौजूदगी जो है वो लॉन्ग डे प्लांट के अंदर क्या इंड्यूस कर रही है, उनके अंदर फ्लावरिंग इंड्यूस कर रही है। इसी तरह से अगर हम देख लें शॉर्ट डे प्लांट्स में कि शॉर्ट डे प्लांट्स कौन से होते हैं, तो शॉर्ट डे प्लांट्स जो हैं ये वो प्लांट्स होते हैं कि अगर हम पूरे दिन के, अगर हम एक डे के ट्वेंटी फोर आवर की बात करें तो ट्वेंटी फोर आवर्स में से ये जो शॉर्ट डे प्लांट होते हैं इनमें जब सूरज की रोशनी पड़ती है तो वो ट्वेल्व आवर्स से लेस होता है। अब जब ट्वेल्व आवर्स से लेस होती हैं तो ट्वेल्व आवर्स से लेस जब रोशनी पड़ती है इनके ऊपर तो तब इनके अंदर फ्लावरिंग इंड्यूस होती है। और दिन में जब रोशनी पड़ रही होती है तो ये बात तो हमें मालूम है कि दोनों मौजूद होते हैं, पी आर और पी एफ आर, यानी कि phytochrome आर भी मौजूद है सनलाइट के अंदर और phytochrome फार रेड भी मौजूद है। अब दिन के टाइम हमें पता है कि दिन के टाइम जो phytochrome आर है वो कन्वर्ट हो जाता है phytochrome फार रेड में, और ये जो phytochrome फार रेड है ये बाद में जब नाइट टाइम होता है, जब सूरज की रोशनी नहीं होती तो ये लेस स्टेबल होता है और ये कन्वर्ट होने लग जाता है पी आर में। लेकिन अगर हम एक बात देखें तो यहाँ पे हम देख सकते हैं क्योंकि ये बारह घंटे से कम होते हैं, अगर हम एग्जाम्पल के तौर पे लेना चाहें कि आठ घंटे के, अगर यहाँ पे हम कहें कि आठ घंटे सूरज की रोशनी पड़ी है तो ट्वेंटी फोर में से जब एट माइनस हो जाएंगे और अगर हम नाइट की बात करें तो 16 आवर्स की जो है वो नाइट बनती है। तो नाइट का ड्यूरेशन जो है वो शॉर्ट डे प्लांट्स में रातें लंबी होती हैं और दिन जो है वो छोटे होते हैं। तो PR जो है वो PFR में तो कन्वर्ट हो गया है और ये जो PFR था क्योंकि इसके पास ज़्यादा टाइम है, आवर्स जो हैं वो ज़्यादा हैं, तो सारा का सारा PFR जो है वो PR में कन्वर्ट हो जाएगा। अब जब सारा का सारा PFR R में कन्वर्ट हो जाएगा तो इसका मतलब है कि कोई PFR जो है वो प्रेजेंट नहीं होगा। और जब PFR प्रेजेंट नहीं है, यानी कि PFR की जो है वो प्रेजेंस नहीं है, तो उस टाइम जो है शॉर्ट डे प्लांट्स में क्या होगी, फ्लावरिंग जो है वो स्टार्ट हो जाएगी। इसका मतलब है कि दोनों सिचुएशंस में PFR जो है एक में जो है वो इंड्यूस कर रहा है फ्लावरिंग जब वो मौजूद होता है, और दूसरे में जब वो मौजूद नहीं होता तब क्या कर रहा है, तब वो फ्लावरिंग इंड्यूस कर रहा है। और ये जो फ्लावरिंग इंड्यूस करने का फिनोमेना है इसे हम क्या कहते हैं, इसे हम कहते हैं Photoperiodism. और ये जो Photoperiodism है ये किस चीज़ से लिंक है, अगर हम इसके मैकेनिज्म में देखें तो इसके अंदर फ्लोरोजन और phytochrome जो है वो पार्टिसिपेट करते हैं। ये तो था Mechanism of Photoperiodism के बारे में जो कि आज हमने स्टडी किया है।